हेलो दोस्तों, Tax News India चैनल पर आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है कि Late Fees जो 234F सेक्शन के अंदर Income Tax department लगा रहा है उसको वेव ऑफ किया जाए, audit report की ड्यू डेट और audited IT returns की ड्यू डेट बढ़ाई जाए। इस विषय में हमारे पास एडवोकेट एसोसिएशन ऑफ गुजरात की एक रिप्रेजेंटेशन है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे। इसमें कहा जा रहा है कि अब क्या है कि COVID के जो केस हैं वो लगातार भारत में बढ़ रहे हैं, हर रोज इसकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा हो रही है। आर फैक्टर जो COVID के अंदर है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इसके बारे में State Government ने और Central Governments ने काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन भी लगा दी हैं। जो COVID का विस्तार लगातार होता जा रहा है, COVID की ये थर्ड वेव एक तरह से शुरू हो चुकी है। इसके बारे में ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने भी रिव्यू किया था और सभी स्टेट्स अलर्ट किया है कि हमें इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए और COVID की ये जो वेव है इससे बचकर रहना चाहिए। इसके बारे में स्टेट्स ने भी काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं। इस तो जो काम करना है आज के समय में वो काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस के साथ, नाइट कर्फ्यू के साथ ही करना पड़ रहा है। इसके रिगार्डिंग हम आपको बताते हैं कि जो अभी रिसेंटली नॉन ऑडिट की ड्यू डेट थी Income Tax return भरने की, वो 31 दिसंबर 2021 थी। सभी टैक्स पेयर ने और बिजनेसमैन ने काफ़ी कोशिश करके जो अपनी रिटर्न्स हैं वो भरने की कोशिश की थी, लेकिन Omicron की वजह से रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए थे और काम नहीं हो पा रहा था या नाइट कर्फ्यू कहीं-कहीं जगह पे लगे थे और काफ़ी सारी काम के बारे में रिस्ट्रिक्शंस थी, उसकी वजह से बहुत सारे लोग तो उसकी रिटर्न को भर नहीं पाए। लेकिन काफ़ी हद तक देखा जाए तो काफ़ी लोगों ने कोरोना के साथ लड़ते हुए भी जो अपना आ, उनका टैक्स कंप्लायंस का नेचर है लोगों का, वो उसको पूरा करने की पूरी कोशिश की, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ केस जरूर है। अंदर Income Tax के अंदर एक Late Fees लगाई जाती है। ये Late Fees जो है वो इस प्रकार है कि अगर आपकी इनकम 5 लाख से जो है कम है तो 1000 रुपये है, अगर 5 लाख से ज़्यादा है तो आपको 5000 रुपये पेनल्टी लगाई जाती है। तो ये पेनल्टी जो है वो हमारी ये अपील है सरकार से कि ये पेनल्टी को माफ़ कर देना चाहिए। सरकार चाहती थी कि लोग समय पर रिटर्न भरें, तो अगर आप देखें कि रिटर्न्स का जो डाटा है उसके हिसाब से 5.5 करोड़ से ऊपर रिटर्न्स जो है 31 दिसंबर तक फाइल हो चुकी थी। तो जो ज़्यादा लोग थे वो तो टैक्स कंप्लाइंट ही थे, लेकिन जो दूसरे लोग बचे हुए थे वो काफ़ी जो बचे थे वो COVID की वजह से या कुछ और दिक्कतों की वजह से अपनी रिटर्न नहीं भर पा। को चाहिए कि अब काफ़ी लोगों ने भरी दी हैं, जो बचे हुए हैं उनको प्रॉब्लम को समझते हुए जो Late Fees है वो उसको समाप्त कर देना चाहिए 31 मार्च 2022 तक। दूस-, आ, दोस्तों जो टैक्स ऑडिट की भी रिपोर्ट है जमा करवाने की ड्यू डेट है, वो भी नज़दीक आ रही है, वो 15 जनवरी है। और जो audited केसेस हैं उनको बिजनेस को अपनी जो इनकम टैक्स की रिटर्न है 15 फरवरी 2022 तक जमा करवानी है। उनकी जो प्रोजेक्शंस हैं उसमें यही कहा जा रहा है कि फरवरी जनवरी एंड तक ये पीक होगा या उससे 15 फरवरी तक पीक होगा। audited केसेस की आईटीआर भरने का जो ड्यू डेट है 15 फरवरी, उसके तक ये लगता नहीं कि कोरोना की वेव खत्म हो जाएगी, तो उस सब और इस भी इन बिटवीन भी काम करना मुश्किल होगा। तो इसीलिए जो हमारी भी अपील है सरकार से कि जो रिटर्न भरने की तारीख है audited केस की, उसको 31 मार्च तक बढ़ा देना चाहिए या 15 मार्च तक कम से कम उसको बढ़ाकर 15 मार्च 2022 कर देना चाहिए। और जो audit report फर्निश करने की डेट है उसको 15 फरवरी 2022 तक कर देना चाहिए। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए, जैसे कि सरकार पहले भी काफ़ी समय पर लोगों की दिक्कतों को देखते हुए समय-समय पर छूट देती आई है, तो हमारी आशा यही है सरकार से कि सरकार पर सरकार को इस पर विचार करना चाहिए और audited केसेस में audit report फाइल करने की डेट 15 फरवरी और audited अकाउंट्स की आईटीआर की जमा कराने की डेट 15 मार्च 2022 कर देनी चाहिए, ताकि जो लोग हैं वो अपनी कोरोना के इस पीरियड में ज़्यादा से ज़्यादा सेफ्टी के साथ रह सकें और सरकार के साथ भागीदार बनकर कोरोना को जल्दी से जल्दी देश से भगा सकें। और दोस्तों, ये पोस्ट आपको अच्छी लगी हो या हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और हमारे वीडियो पर कोई आपका क्वेश्चन है तो कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।